प्रश्न संख्या एक, नीचे दिए गए सारणी को मान से भरिए। तो यहाँ पे आधार दिया हुआ है दो एक तीन चार, ये सब क्या है, आधार है। और यहाँ पे घातांक है दो शून्य तीन, ये सब क्या है, घातांक है। ठीक है, तो यहाँ पे भरना है। देखिए दो का घात दो, दो आधार है और घातांक कितना है दो, तो दो का घात दो कितना होगा चार। दो का घात दो मतलब दो गुना दो, तो दो गुना दो चार होगा। दो का घात शून्य एक होगा, दो का घात शून्य एक होगा। दो का घात तीन, तो दो का घात तीन यानी दो गुना दो चार, चार गुना दो आठ, तो दो का घात तीन होगा आठ। एक का घात दो, तो एक पे कितना भी घात हो एक ही रहेगा। एक का घात शून्य एक, देखिए किसी का भी घात शून्य होगा किसी भी संख्या का तो एक आएगा, तो किसी भी भी शून्य होगा घात तो एक ही भरे भराएगा इसमें। एक का घात तीन, एक का घात तीन एक ही होगा, एक पे कितना भी घात आ जाए एक ही रहेगा। तीन पे घात दो, तीन तिहाई नौ, तीन पे घात शून्य एक, तीन पे घात तीन, तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस। चार पे घात दो, चार चार चौक सोलह, चार पे घात शून्य एक, चार पे घात तीन, चार चौक सोलह चौक चौसठ। तो इस तरह से प्रश्न पहला हम भरेंगे। निम्नलिखित गुणन सारणी को भरिए। यहाँ पे देखिए गुना करना है, तो x का घात तीन माइनस एक्स, एक्स का घात दो, यहाँ पे x minus x square माइ ये x का घात तीन, तो x का घात तीन को x से गुना करना है। तो देखिए यहाँ पे घात तीन है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो घात एक है, तो x का घात चार हो जाएगा। X का घात तीन गुना x, x का घात चार, ठीक है, x का घात तीन गुना x का घात दो, तो यहाँ पे घात तीन है, यहाँ पे दो है, तो जुड़ जाएगा घात। देखिए गुना में घात जुड़ जाता है, जैसे यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक घात है तो तीन एक चार हुआ, उसी तरह घात तीन और घात दो जुड़ जाएगा, तो माइनस है यहाँ पे, तो x गुना x हो जाएगा माइनस एक्स, एक्स गुना माइनस एक्स माइनस एक्स, और घात हो जाएगा तीन और दो पाँच, ठीक है, यानी माइनस एक्स पे घात पाँच।
अब यहाँ पे x का घात तीन गुना x का घात तीन, तो घात जुट जाएगा गुना में, तीन तीन छः हो जाएगा, यानी x का घात छः, x का घात छः। अब माइनस एक्स गुना एक्स, माइनस एक्स गुना एक्स कितना हो जाएगा, माइनस एक्स, देखिए माइनस प्लस माइनस, और एक्स का यहाँ पे कुछ नहीं है घात तो एक है, यहाँ भी कुछ नहीं है घात तो एक है, तो एक एक दो हो जाएगा, यानी माइनस एक्स का घात दो। Minus x minus x square, minus x यहाँ पे है माइनस एक्स स्क्वायर, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, देखिए यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, तो प्लस यानी सिर्फ एक्स लिखेंगे, और दो है यहाँ पे घात, यहाँ पे एक है, कुछ नहीं है तो दो एक तीन, तो एक्स का घात तीन होगा इसका। माइनस एक्स गुना एक्स का घात तीन, तो एक्स का घात तीन, यहाँ पे कोई घात नहीं है तो एक है, तो यानी माइनस एक्स का घात चार हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस होगा, ठीक है, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है तो माइनस होगा, और यहाँ पे कुछ नहीं है तो एक है घात में, तो तीन एक चार हो जाएगा घात में। अब एक्स का घात दो गुना एक्स, एक्स का घात तीन, एक्स का घात दो गुना माइनस एक्स का घात दो, तो प्लस माइनस माइनस एक्स का घात दो दो कितना हो जाएगा चार, एक्स का घात दो गुना एक्स का घात तीन, तो एक्स का घात तीन और दो पाँच। प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के साथ दिए गए विकल्पों में सही उत्तर को चुनिए, एक से अधिक विकल्प भी सही हो सकते हैं। तो प्रश्न दूसरा है पाँच का घात तीन का घात दो, ठीक है, पाँच का घात तीन का घात दो, तो पाँच का घात छः हो जाएगा। देखिए जब इस तरह रहे, घात पे घात रहे, पाँच का घात तीन पे घात दो, ठीक है, पूरा पे घात दो है तो घात जुट जाएगा यानी गुना हो जाएगा, तीन गुना दो छः हो जाएगा, ठीक है। देखिए पाँच का घात छः हो जाएगा जब इस तरह घात पे घात रहे, ठीक है, पाँच का घात तीन पे घात दो है तो घात क्या हो जाएगा गुना, तो तीन दूना छः। अब पाँच का घात छः भागा एक सौ पच्चीस। अब देखिए पाँच का घात छः कितना होता है, तो पच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं पाँच का घात छः भागा एक सौ पच्चीस को लिख सकते हैं पाँच का घात तीन, क्योंकि पच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस होता है, तो पाँच का घात तीन हम इसको लिख सकते हैं एक सौ पच्चीस को, ठीक है। अब देखिए भागा में है तो तो भाग में है तो घात क्या हो जाएगा, घट जाएगा जब आधार बराबर हो। यहाँ भी देखिए पाँच है, यहाँ भी पाँच है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा पाँच का घात छः माइनस तीन, पाँच का घात छः माइनस तीन यानी पाँच का घात तीन हो जाएगा, क्योंकि जब भागा में रहे तो घात घटता है और गुना में रहे तो जुट जाता है, ठीक है, गुना में रहे तो घात जुटेगा जब आधार बराबर हो, भागा में रहे तो घात घटेगा, यानी छः माइनस तीन कर देंगे तो पाँच का घात तीन, यानी पाँच का घात तीन बराबर क्या होता है एक सौ पच्चीस, पच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा बी और सी दोनों, ठीक है, एक सौ पच्चीस भी उत्तर आएगा और पाँच का घात तीन भी आएगा। तो बहुत ही आसान है, बस एक सौ पच्चीस को पाँच का घात तीन लिख देना है, क्योंकि पच पचे पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, यानी एक सौ पाँच का घात तीन बराबर होता है एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस को हम लिख देंगे पाँच का घात तीन, ठीक है। अब दूसरा में देखिए x का घात b माइनस सी गुना x का घात c माइनस ए गुना x का घात a माइनस बी, तो आधार बराबर है x x x, तो आधार बराबर हो जब, आधार देखिए एक जैसा है तीनों का और गुना में है सब, तो आधार जब एक जैसा हो और गुना में हो तो घात को जोड़ देते हैं, तो x का घात b माइनस सी जोड़ c माइनस ए जोड़ a माइनस बी, देखिए तीनों घात को जोड़ देंगे तो b माइनस सी जोड़ c माइनस ए जोड़ a माइनस बी, ठीक है। अब minus c plus c cut जाएगा क्योंकि शून्य आ जाएगा, c में से c घटाएंगे तो b यहाँ प्लस बी है, यहाँ माइनस बी है, तो ये भी कट गया, शून्य आएगा, माइनस ए प्लस ए शून्य आएगा, यानी x का घात शून्य आ गया, ठीक है। तो x का घात शून्य, किसी पे भी घात शून्य रहे तो एक होता है उसका उत्तर, तो इसका उत्तर होगा c, एक, ठीक है, इसका उत्तर क्या होगा एक। तीसरा, यदि a बराबर एक, b बराबर दो, c बराबर तीन, तो a का घात आठ, b का घात तीन और c का घात दो बराबर क्या होगा। A बराबर एक कह रहा है तो a के जगह पे एक रखेंगे तो एक का घात आठ, देखिए a के जगह पे हम एक रखे हैं, गुना b बराबर दो कह रहा है तो दो का घात तीन गुना c के जगह पे तीन कह रहा है, c बराबर तीन है तो तीन का घात दो। देखिए ए बी सी तीनों का मान हम रख दिए हैं, घात तो दिया हुआ था, तो एक का घात आठ एक होगा, दो का घात तीन, एक, एक पे कितना भी घात हो एक ही होगा, दो का घात तीन, दो दूना चार, चार दूना आठ, तीन का घात दो, तीन तिया नौ, तो इसका उत्तर देखिए कितना हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा नौ अठी बहत्तर गुना एक बहत्तर, यानी डी, इसका विकल्प हो जाएगा डी, इसका उत्तर बहत्तर, तीसरा का डी, ठीक है।
फोर चार में देखिए चौथा प्रश्न में चार एक्स का घात तीन बाई जेड में एक्स का एक्स का घात तीन का गुणांक है। अब देखिए एक्स का घात तीन का गुणांक कौन है, चार बाई जेड, ठीक है। तो ये देखिए इसमें x का घात तीन का गुणांक आ रहा है, यानी x के घात तीन को हटा करके बाकी सब लिख देंगे, तो x का घात तीन को निकाल देंगे तो चार बाई जेड बचेगा, यानी इसका उत्तर होगा ए। तो x का घात तीन का गुणांक हो गया चार by z, four by z, ठीक है। तो गुणांक मतलब इसके साथ कौन गुना में है, सब गुना में है, तो x का घात तीन के साथ कौन कौन गुना में है, चार भी है गुना में, बाई भी है और जेड भी है, तो चार बाई जेड इसका उत्तर होगा। पांचवा में देखिए तीन एक्स चार एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स और माइनस तीन एक्स स्क्वायर का योगफल क्या है, तो सबको जोड़ देंगे। देखिए जो जो एक जैसा है उसको एक साथ जोड़ेंगे तो तीन एक्स तीन एक्स और चार एक्स को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स, क्योंकि माइनस चार एक्स प्लस तीन एक्स, बड़ा वाला माइनस है तो माइनस चार एक्स में से तीन एक्स गया तो माइनस एक्स। अब देखिए चार एक्स स्क्वायर और माइनस तीन एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार में से तीन गया तो एक, यानी एक्स स्क्वायर सिर्फ, तो इसका उत्तर हो जाएगा देखिए minus x plus x square D वाला, ठीक है, minus x plus x square यानी डी विकल्प। तो बहुत ही आसान है जोड़ना, जो एक जैसा उसको जोड़ेंगे। देखिए तीन एक्स और चार माइनस चार एक्स को जोड़ेंगे तो माइनस एक्स आएगा, चार एक्स स्क्वायर और माइनस तीन एक्स स्क्वायर को जोड़ेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, क्योंकि चार में से तीन गया एक, माइनस प्लस माइनस होता है तो चार में से तीन गया एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक एक्स एक एक्स स्क्वायर तो एक लिखें या ना लिखें, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो minus x plus x square, देखिए इसको हम जोड़ करके बता देते हैं, तीन एक्स प्लस माइनस चार एक्स, देखिए प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस माइनस तीन एक्स स्क्वायर, इस तरह से लिख लेंगे। तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, तो तीन एक्स माइनस चार एक्स हो गया, प्लस चार एक्स स्क्वायर प्लस माइनस होता है माइनस तीन एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस माइनस माइनस होता है, तो देखिए माइनस एक्स आ गया यहाँ पे घट के, क्योंकि माइनस चार है तो इसलिए माइनस में आएगा उत्तर, और यहाँ पे चार बड़ा है तो बस प्लस में, यानी minus x plus x square, चार में से तीन गया तो एक, तो एक्स स्क्वायर लिखेंगे बस। छठा में समीकरण दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर सात में चर एक्स का मान है, तो देखिए एक्स का मान पूछ रहा है तो दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर सात, ठीक है, दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर सात, तो दो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह को इधर लाएंगे, बायां तरफ से दायां तरफ, बराबर की इधर होता है दायां तरफ, बराबर की इधर होता है बायां तरफ, तो माइनस पंद्रह को इधर लाएंगे दायां तरफ तो प्लस पंद्रह हो जाएगा। तो देखिए दो एक्स बराबर कितना हो गया, पंद्रह सात बाईस, तो एक्स बराबर बाईस बटा दो, यहाँ पे गुना में है एक्स के साथ बायां तरफ, तो दायां तरफ जाएगा तो भागा में हो जाएगा यानी बटा में, तो दो से बाईस काट देंगे तो ग्यारह बार में, यानी एक्स बराबर कितना आ गया ग्यारह। तो दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर सात में चार एक्स का मान है ग्यारह, यानी छठा का ए होगा। देखिए इस तरह से इसको हल करेंगे। तो सात में देखिए सात एक्स के तीन गुना से दस अधिक है, सात जो है एक्स के तीन गुना से यानी तीन एक्स, देखिए लिखेंगे हम तीन एक्स, तो सात जो है एक्स के तीन गुना, तो एक्स के तीन गुना तीन एक्स हो जाएगा, से दस अधिक है, दस अधिक मतलब दस जोड़ देंगे तो बराबर सात लिखेंगे, यानी सात जो है एक्स के तीन गुना से दस अधिक है, यानी तीन एक्स, एक्स के तीन गुना तीन एक्स से दस अधिक, तो जोड़ दस बराबर सात। ठीक है, तो तीन एक्स बराबर हो जाएगा सात माइनस दस, दस को इधर लाएंगे बायां से दायां तरफ तो प्लस दस हो जाएगा माइनस दस, तो तीन एक्स बराबर सात माइनस दस कितना होगा माइनस तीन, सात में से दस को घटाएंगे तो तीन माइनस तीन आएगा, तो एक्स बराबर माइनस तीन बटा तीन, बायां तरफ गुना में है एक्स के साथ तीन, तीन के साथ एक्स गुना में है, तो इसको बायां से दायां तरफ भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा यानी बटा में। तो देखिए तीन से तीन काट दिए तो एक बार में, और माइनस है तो यानी माइनस एक आएगा इसका उत्तर। तो देखिए माइनस एक को हम लिख सकते हैं माइनस एक का घात तीन, क्योंकि माइनस एक का घात तीन भी माइनस एक ही होगा। देखिए माइनस एक गुना माइनस एक गुना माइनस एक, तो एक गुना एक गुना एक, एक, एक गुना एक गुना एक, देखिए एक आएगा। ठीक है, एक गुना एक गुना एक, minus minus plus, plus minus minus, तो माइनस एक को हम माइनस एक का घात तीन भी लिख सकते हैं। तीन क्या है, विषम संख्या, तो माइनस एक पे जब विषम पावर हो, विषम संख्या का पावर हो या घात हो, ठीक है, विषम संख्या वाला घात हो तो माइनस एक ही आएगा उत्तर। अगर सम संख्या रहता, चार रहता, छः रहता, दो रहता, तब एक आता। तो माइनस एक को हम माइनस एक का घात तीन भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। ठीक है, तो इसका उत्तर देखिए होगा माइनस एक का घात तीन यानी डी। ठीक है, क्यों, क्योंकि माइनस एक का घात तीन बराबर माइनस एक हुआ, जो कि माइनस एक आया है इसमें उत्तर।
अब देखिए प्रश्न आठवां, यदि ए बराबर तीन सौ सत्ताईस, बी बराबर सात सौ उनतीस और सी बराबर शून्य हो तो ए बी सी प्लस तीन ए स्क्वायर बी सी।